गुड आफ्टरनून स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel India old age में एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ। आज हम इस वीडियो में एक बहुत ही इम्पोर्टेंट चैप्टर पढ़ रहे हैं, वो है हर्षवर्धन का साम्राज्य विस्तार। तो देखिएगा, इससे पहले वाले वीडियो में हमने हर्षवर्धन की सांस्कृतिक व्यवस्था के बारे में जानकारी प्राप्त की थी, वो भी एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक था, तो वीडियो को बार बार देखना बनता है। और अब हम पढ़ेंगे हर्षवर्धन का साम्राज्य विस्तार। हर्ष की विजयों के बारे में हम पूरी तरह से पता नहीं लगा सकते, उसके द्वारा की गई विजय संदिग्ध हैं तथा हर्ष के साम्राज्य विस्तार को निश्चित करना भी मुश्किल है। कुछ विद्वान हर्ष का साम्राज्य विस्तार उत्तर में हिमालय से लेकर दक्षिण में विंध्य पर्वत तक तथा पूर्व में कामरूप से लेकर पश्चिम में सौराष्ट्र तक का विशाल भूभाग को मानते हैं। मजूमदार हर्ष के साम्राज्य में उत्तर प्रदेश, बिहार, बंगाल तथा उड़ीसा के बाहर का कोई भी भाग नहीं रखते हैं। हर्ष के पैतृक राज्य थानेश्वर में दक्षिण पंजाब और पूर्वी राजपूताना सम्मिलित थे। ग्रहवर्मा की मृत्यु के बाद उसने कन्नौज के मौखरी राज्य को अपने साम्राज्य में मिला लिया, जिसमें समस्त उत्तर प्रदेश का कुछ भाग शामिल था। बसखेड़ा और मधुबन के लेखों के आधार पर यह स्पष्ट हो जाता है कि अहिच्छत्र और श्रावस्ती के प्रदेश हर्ष के अधीन थे। प्रयाग में उसने महामोक्ष परिषद का आयोजन करवाया था, जो वहां उसके अधिकार की सूचना देता है। ह्वेनसांग उत्तर के कई राज्यों के राजाओं के न तो नाम बताता है तथा न ही उनकी राजनीतिक स्थिति का उल्लेख करता है। ऐसे नाम इस प्रकार से देखेगा: कुलतो, सतदु, थानेश्वर, श्रुघ्न, ब्रह्मपुर, सुवर्णगोत्र, अहिच्छत्र, कपिथ, अयोध्या, हयमुख, प्रयाग, कौशाम्बी, विशोक, श्रावस्ती, कपिलवस्तु, रामगाम, कुशीनारा, वाराणसी, वैशाली, व्रजी, मगध, हिरण्य पर्वत, चंपा, काजंगल, पुण्ड्रवर्धन, समतट, ताम्रलिप्ति, कर्णसुवर्ण, ओड्र तथा कोंगोद। अंत अंततः इन्हें हर्ष के अधीन माना जा सकता है। पुनः वह मथुरा, मतिपुर, सुवर्णगोत्र, कपिशा, कश्मीर, वैराट, कपिलवस्तु, नेपाल, कामरूप और महाराष्ट्र, वल्लभी, भड़ोच, उज्जैन, माहेश्वरपुर, सिंध आदि को स्वतंत्र राज्य कहता है। मगध पर उसके अधिकार की पुष्टि चीनी स्रोतों से हो जाती है, जहां उसे मगध राज कहा गया है।
शशांक की मृत्यु के बाद हर्ष ने बंगाल और उड़ीसा पर अधिकार कर लिया था। इस प्रकार पूर्व में ब्रह्मपुत्र नदी तक का भाग हर्ष के अधीन था। पश्चिमोत्तर में सिंध का राज्य उसके प्रभाव क्षेत्र में था। वेनसांग के विवरण के आधार पर हम कह सकते हैं कि जालंधर, कुलूट, शतद्रु आदि भी हर्ष के अधीन था। यमुना के पश्चिम में सोनपत से प्राप्त मुहर में उसके नाम का उल्लेख मिलता है, जो वहां हर्ष का अधिकार सूचित करता है। ऐसा प्रतीत होता है कि पश्चिम में पश्चिमी मालवा, उज्जैन, जैजाग भुक्ति, माहेश्वरपुर, बैराट आदि राज्य के आदि के राज्य भी हर्ष के साम्राज्य में सम्मिलित थे। पूर्वी मालवा तथा वल्लभी के राज्य भी उसकी अधीनता स्वीकार करते थे। इस प्रकार पश्चिमी यमुना तथा नर्मदा के बीच का सभी भाग हर्ष के साम्राज्य में शामिल हो चुका था। उत्तर में हर्ष का साम्राज्य नेपाल की सीमा तक फैला हुआ था। निष्कर्षतः इस प्रकार हम कह सकते हैं कि हर्ष के साम्राज्य में संपूर्ण उत्तर भारत सम्मिलित था। यह उत्तर में हिमालय से दक्षिण में नर्मदा नदी तथा विंध्य पर्वत तक और पूर्व में ब्रह्मपुत्र से पश्चिम में सौराष्ट्र एवं काठियावाड़ तक विस्तृत था। चालुक्य लेखों में उसे सक, सकलोत्तर पथनाथ कहा गया है। तो सकलोत्तर पथनाथ किसे कहा गया है? हर्ष को। हर्ष के साम्राज्य में तीन प्रकार के राज्य थे, प्रत्यक्ष शासित राज्य, अर्ध स्वतंत्र राज्य और मित्र राज्य। तो प्रत्यक्ष शासित राज्य कौन से राज्य थे? इस श्रेणी में वे राज्य थे जिनका उल्लेख वेनसांग नहीं करता। अर्ध स्वतंत्र राज्य, इस श्रेणी में वे राज्य थे बल्लभी, पश्चिमी मालवा और सिंध। मित्र राज्य इस श्रेणी में कश्मीर तथा कामरूप के राज्य शामिल थे। इन सब के अलावा हर्ष ने बाह्य देशों के साथ भी मैत्रीपूर्ण संबंध स्थापित किए थे, जो इस प्रकार है। 641 ईस्वी में चीन नरेश ताइसुंग के दरबार में हर्ष ने एक ब्राह्मण दूत भेजा। इसके उत्तर में चीनी नरेश ने लियांग होई किंग नामक राजदूत भेजा। इसके साथ वंग हुए से नामक एक चीनी अधिकारी भी था। उन्होंने बौद्ध स्थलों की यात्रा की तथा छह ईस्वी में स्वदेश लौट गए। हर्ष ने छह ईस्वी तक राज्य किया। हर्ष का कोई उत्तराधिकारी नहीं था, अतः उसकी मृत्यु के बाद उत्तर भारत में पुनः अराजकता फैल गई तथा कन्नौज पर अर्जुन नामक किसी स्थानीय शासक ने अधिकार कर लिया था, जो हम आगे आपको पढ़ाएँगे कन्नौज के बारे में। तो बने रहें YouTube channel India old age पे और हमारा ये वीडियो अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।